हेलो गाइज इस डोरमेट को बनाने में दो कलर की साड़ी लगी है। दोनों कलर की साड़ी आधा-धा साड़ी लगा है । पूरी साड़ी नहीं लगा है। और देख सकते हैं आप लोग ये बहुत ही अच्छा डोर्मेट बना है और इसे आप काफी दिन तक यूज़ कर सकते हैं इसमें फंदे का सिकुडन बिल्कुल भी नहीं है आप इसे वासिंग मसीन में भी दो सकते हैं कि देख्या आप लोग तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं एक साड़ी की पट्टी ले लेंगे हम 6-7 इंच का ले लेंगे साड़े 6 इंच का पट्टी है और दो और पट्टी लेंगे हम तीन तीन इंच की और इन दोनों पट्टियों के दूसरे तरफ से अपने पिल लगा लेंगे आप लोग को जहां कहीं भी समझ बिना आए आप कमेंट करके पूछ सकते हैं और वीडियो को भीना इसकीप किये देखना आप लो तो इन तीनों पट्टियों को एक में करके अपने तीन उंगलियों पर एक बार लपेटेंगे और रेड़ वाले पट्टी से हम फंदे बनाएंगे और बागी की दो पट्टिया हैं उन्हें हम एक उंगले से दबा लेंगे इस तरह से फंदे बनाएंगे देखिया आप लोग फंदे को इस तरह से बनाना एक पट्टी के अंदर से ही सेप्टी पिन को लाना है इस तरह से हम एक रिंग आकार बना लेंगे फंदे बनाते हुए वीडियो को फाष्ट कर दिये हैं ताकि वीडियो लंबा ना हो जाए तो यहाँ पर इस तरह से हम एक रिंग बना लिये हैं रिंग बनाने के बाद इसको ठीक कर लेंगे देखे आपनों अब इसके बाद हम गोल्डन वाली पट्टी से दो फंदे बनाएंगे यहाँ पर एक फंदे में दो फंदे बनाएंगे आप लोग बहुत ही असान तरीके से हम बनाना सिखाएंगे डोरमेट बहुत ही असान तरीके से इस तरह से इसके बाद रेड़ वाली पट्टी से फिर हम एक फंदे में दो फंदे बनाएंगे इसके बाद गोर्डेन वाली पट्टी से फिर हम दो फंदे बनाएंगे इस तरह से एक कलर से दो दो फंदे बनाते हुए ये पहला लाइन तैयार करेंगे अब यहाँ पर नीचे गोल्डेन वाली पट्टी से बनाया है तो इसके ओपर हम रेड वाली पट्टी से बनायेंगे इस तरह से फंदे हमको बनाने है नीचे जिस कलर से बनाया है उस कलर से बिल्कुल भी नहीं बनायेंगे हम यहाँ पर देखिए रेड वाले से बनाया है तो हम गोल्डेन वाले से बनायेंगे इस लाइन में फंदे नहीं बढ़ाने हैं, दो फंदे में दो ही फंदे बनाने हैं, इस तरह से दो दो फंदे बनाते हुए ये लाइन तयार करेंगे, आप लोग कमेंट करके बताना आप लोग को किस तरह का डोर्मेट अच्छा लगता है, सूतली वाला या साड़ी की वाला अब इसके बाद यहाँ पर हम तीन फंदे बनाएंगे यह सकते आप लो यहाँ पर रेड़ वाली पट्टी से बना रहे हैं क्योंकि नीचे हम गोल्डन वाली पट्टी से बनाया हैं तो यहाँ पर हम रेड़ वाली पट्टी से बनाएंगे तीन फंदे पिर यहां भी हम तीन फंदे बनाएंगे गोल्डेन वाली पट्टी से इस तरह से ये लाइन तयार करेंगे अब इसके बाद हम चार फंदे बनाएंगे एक कलर से तो यहां पहले वाले में हम दोग फंदे बनाएंगे और फिर इसके बाद वाले फंदे में हम दोग फंदे बनाएंगे इस तरह से चार फंदे बनाएंगे एक कलर से इसके बाद रेडवाली पट्टी से भी हम चारी फंदे बनाएंगे पहले बाले में दो फंदे और उसके बाद जो फंदे है उसमें भी हम दो फंदे बनाएंगे इस तरह से ये लाइन तयार करेंगे अब इस लाइन में फिर हम एक फंदे बढ़ाएंगे तो पांच फंदे बनाएंगे पहले वाले में दो फंदे बनाएंगे कि वीडियो को आप बहुत ध्यान से देखना तभी समझ में आएगा वाले वाले में दो फंदे बना लिए हैं फिर बीच वाला जो जगह है उसमें हम एक फंदे बना रहे हैं फिर इधर वाले फंदे में दो फंदे बना रहे हैं इस तरह से करके हम पांच फंदे बनाए हैं इ जी तरह से रेड़ वाली पलटी से बनाये हैं उसी तरह इस पप्टी बनाएंगे पहले वाले में दो खंड़ बनाएंगे और बीच में जो जगह है कैप उसमें से हम एक फंदे बनाएंगे और इधर वाले फंदे में से हम दो फंदे बनाएंगे इस तरह से आपको जितना बड़ा बनाना हुआ बना सकते हैं फंदे को बढ़ाती हुए अगर आपको कहीं समझ मिनना आया हो तो आप कमेंट करके वीडियो को लाइक करें चैनल पिनना है मोटे चैनल को सब्सक्राइब करें अपने दोस्तों में सिज़ार करें आप